एपिसोड की स्टार्टिंग में हम हमारे मेन लीड जियाओ को देखते हैं, जहाँ पर उसकी बेटी कहती है कि डिवोर्स में अभी थोड़ा टाइम है। तो वो कहता है, ओ, मैं तो अपनी मीटिंग से फ़ौरन यहाँ पर आ गया। तो तभी वहाँ पर हमारी मेन लीड कहती है, जियांगशी, कि तुम्हारे पापा को हमेशा काम ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, उन्होंने कभी हमें पर्सनल टाइम नहीं दिया। तो वो कहता है कि तुम्हें क्या लगता है कि मैं इस डिवोर्स से खुश हूँ, क्या तुम्हें कोई पछतावा है? तो वो कहती है कि मुझे किस बात का पछतावा होगा। ये कहकर वो लोग डिवोर्स ले लेते हैं, जिसके बाद वो वहाँ से जाने लगती है। वो उसे रोककर कहता है कि मैं तुम्हें रिपे कर दूंगा, तो जिस पर उसकी बेटी उसे चिढ़ाकर वहाँ से चली जाती है। फिर वो अपने लिए जॉब ढूंढने जाती है, जहाँ पर एक कंपनी की सुपरवाइजर कहती है कि हमारी कंपनी में हम एक मदर को जॉब नहीं दे सकते जिसके बच्चे हो। तभी वहाँ पर उस कंपनी का नया President आता है, जो कोई और नहीं बल्कि जियाओ था। वो कहता है कि अब से हमारी कंपनी में मदर को भी काम पर रखा जाएगा, तुम कंपनी में काम कर सकती हो। तो ये कहकर वो वहाँ से चला जाता है। तो वो गर्ल कहती है, तुम्हारा President के साथ क्या रिलेशनशिप है? तो वो कहती है, वो मेरा एक्स हस्बैंड है। ये सुनकर वो शॉक। दूसरी तरफ हम जियाओ को देखते हैं, जो अपनी बेटी के साथ बैठकर बातें कर रहा था, जहाँ पर उसकी बेटी कहती है, डैड आपने तो कहा था कि मोम को डिवोर्स के बाद आप रिपे करेंगे, तो आप उनकी मदद क्यों नहीं करते काम में? तो वो कहता है, तुम्हें पता है कि काम से ज्यादा प्रॉब्लम लाइफ में पैसे कमाना होता है। और ये सारी बातें वो गर्ल भी सुन रही थी और कहती है कि लगता है कि बॉस अपनी वाइफ से बदला लेना चाहते हैं। तो वो कहती है, मैं भी उनकी हेल्प करूंगी बदला लेने में। फिर नेक्स्ट सीन में जियांगशी सुपरवाइजर को कहती है कि मुझे सिर्फ वीक में एक ही काम दिया जाता है। तो वो कहती है, वो इसीलिए कि मैं सुपरवाइजर हूँ और तुम सिर्फ एक एम्प्लॉय। तभी ये बात जियाओ सुन लेता है, जो कहता है, आज से जियांगशी सुपरवाइजर है और जियांगशी अब से पूरे वीक में काम करेगी। फिर वो अपनी बेटी को कहता है कि चलो हम घूमने चलते हैं। तो उसकी बेटी कहती है कि डैड आप कितने कठोर हैं, मैंने आपसे कहा था मॉम की हेल्प करने को, लेकिन आपने तो उन्हें और भी ज्यादा काम दे दिया। तो वो कहता है कि क्योंकि तुम्हारी मॉम इसकी हकदार थी। फिर वो वहां से जाने लगता है। ये सुनकर वो काफी गुस्सा होती है कि मैं क्या अंधी थी जो इससे शादी कर ली। फिर उसकी बेटी कहती है कि पता नहीं पर लेडीज का दिमाग कहाँ पर होता है, मुझे नहीं पता कि मैं इतनी टैलेंटेड कैसे पैदा हो गई। फिर हम देखते हैं कि जियांगशिंग अपनी बेटी को बता रही थी कि मैं तुम्हारे लिए सेकेंड डेट लाऊंगी। तभी उसकी बेटी को इचिंग होने लगती है, तो वो कहती है चलो हम हॉस्पिटल चलते हैं। तभी वहां पर जियाओ आ जाता है क्रीम लेकर। फिर वो कहता है कि तुम्हें पता है तुम जो ये इसे खिला रही हो उसे खाकर मेरा पेट खराब हो गया था, इसीलिए मुझे हॉस्पिटल जाना पड़ा। और ये कहकर वो खाना लेकर दूसरा खाना बनाने चला जाता है। तो उसकी बेटी कहती है, डैड हमें अभी भी प्यार करते हैं, वो काफी अच्छे हैं। तो वो कहती है, हाँ मुझे भी अब अफसोस हो रहा है। फिर वो नेक्स्ट डे जॉब पर जाती है तो वो गर्ल अपना पैर बीच में लाकर उसे गिरा देती है। तो वो कहती है तुम क्या कर रही हो? तो वो कहती है कि मैं President की तरफ से तुम्हें सबक सिखाना चाहती हूँ। तभी उसकी बेटी वहाँ पर आ जाती है, लेकिन वो दरवाजा बंद कर देती है। तो उसकी बेटी भागकर सीधा अपने डैड के पास जाती है और कहती है कि आपकी वाइफ को बचा लो।
दूसरी तरफ वो उसे कहती है कि तुम दोबारा से President से शादी करना चाहती हो ना, ये कहकर उस पर पानी गिराने वाली थी। तभी वहाँ पर चियाओ आ जाता है, जो अपनी वाइफ को उठाकर कहता है गार्ड को कि जल्दी से मेरे लिए एक लॉयर हायर करो, मुझे इस पर केस करना है। तो वो कहती है, President आप तो अपनी वाइफ से नफरत करते थे ना। तो उसकी बेटी कहती है, तुम क्या अंधी हो, तुम्हें दिखाई नहीं देता, सबसे ज्यादा मेरे डैड मेरी मोम से प्यार करते हैं, तुमने मेरे डैड की योनि को टच किया है। और फिर गार्ड उसे ले जाते हैं, जहाँ पर वो उसे सॉरी कहती है। तो वो कहती है कि मुझे जाने दो क्योंकि हमारा डिवोर्स हो चुका है। तो वो कहता है कि सॉरी, लेकिन अब से मैं तुम्हारे साथ हमेशा रहूंगा, हम आइसलैंड में लेजर लाइट देखने जाएंगे। तो वो कहती है तुम्हारे काम का क्या? तो वो कहता है कि मैंने आज तक जो कमाया है वो पैसे मैंने कभी खर्च नहीं किए, इसीलिए मैं रिटायर हो रहा हूँ और हम दोबारा से शादी करेंगे। और यहीं पर ही इस ड्रामा का एंड हो जाता है। Thanks for watching.